हाय एवरीवन, आप सभी कैंडिडेट्स का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। आज सुबह से ही ssc gd कांस्टेबल 2023 के रिजल्ट को लेकर कैंडिडेट्स के बीच में एक डाउट क्रिएट हो गया है। उनका मानना है रिजल्ट के अंदर गड़बड़ी हुई है और इसी वजह से जो रिजल्ट है वो दोबारा से आउट किया जाएगा, रिवाइज्ड रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा। सो आज के वीडियो इसी के ऊपर बेस्ड रहने वाली है कि क्या गड़बड़ी आपकी की गई है और क्या वास्तव में ही आपका जो रिजल्ट है वो वापस से आउट किया जाएगा, दोबारा से रिवाइज किया जाएगा। सो सबसे पहले तो हम यहाँ पर बात करते हैं एक बार गड़बड़ी को लेकर कि किस गड़बड़ी की बात कैंडिडेट्स यहाँ पर कर रहे हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं कि आपकी जो वैकेंसीज थी ssc gd की वो पचास हज़ार एक सौ सतासी थी और एसएससी ने बोला था कि इनके आठ गुना बच्चे यानी कि चार लाख एक हज़ार चार सौ छियानवे कैंडिडेट्स जो हैं उनको physical के लिए बुलाया जाएगा। लेकिन जब आपका रिजल्ट आउट किया गया तो वहाँ पर जो लिस्ट थी वो तीन लाख सत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स की थी और यहाँ पर जो तीस हज़ार चार सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स हैं उनका नाम लिस्ट से मिसिंग था। सो इसी को गड़बड़ी बताया जा रहा है कि एक्चुअल में एसएससी ने बोला था चार लाख एक हज़ार चार सौ छियानवे कैंडिडेट पास करेंगे, बट उसने तीस हज़ार चार सौ अट्ठानवे कैंडिडेट को पास नहीं किया है, उसने सिर्फ तीन लाख सत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स को पास किया और इतने बच्चों को डायरेक्टली उसने बाहर कर दिया। अब इसीलिए आवाज़ उठ रही है कि आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर चेंज हो सकता है। तो सबसे पहले तो मैं इसी सवाल का आपको जवाब दे देता हूँ कि आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर चेंज नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, बट उससे पहले तो ये जरूरी है कि क्या रिजल्ट चेंज होगा या नहीं होगा, तो वो मैं यहाँ पर आपको डायरेक्टली बता देता हूँ। जो रिजल्ट है आपका, ठीक है, उसके अंदर आपका नो चेंज, कोई भी चेंज जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब अगर मैं बात करता हूं सेकंड लिस्ट की, क्या इन बच्चों की तीस हज़ार चार सौ अट्ठानवे बच्चों की एक और लिस्ट एसएससी एक दो दिन के अंदर जारी कर सकता है? सो यहां पर भी अगर मैं लिस्ट की बात करता हूं, so no new list will be, new list will be out, ठीक है, कोई भी जो नई लिस्ट है वो यहाँ पर आउट नहीं की जाएगी। सो यहाँ पर जो लिस्ट आ चुकी है, जितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उन्हीं को ही फाइनल माना जाएगा। उसके अलावा अगर आप वेट कर रहे हैं कि मैं अभी physical की तैयारी ना करूं, मेरा रिजल्ट चेंज हो सकता है या एक और लिस्ट भी आ सकती है, तो ये सिर्फ आप अपने आप को एक तरह से भ्रम में डाल रहे हो, क्योंकि ना आपका रिजल्ट चेंज होगा और ना ही आपकी यहाँ पर लिस्ट आएगी। अब अगर मैं बात करता हूँ कि इन तीस हज़ार चार सौ अट्ठानवे बच्चों को बाहर क्यों किया गया, किन कारण की वजह से इन बच्चों को नहीं लिया गया, जबकि इन बच्चों को भी मौका यहां पर मिलने, जो था वो मिलना चाहिए था। तो देखिए यहां पर मैं आपको एक बात बता देता हूं, एसएससी का एग्जाम था 160 मार्क्स का, ठीक है, 160 नंबर का पेपर था और इस 160 में आपको जो 33% है जो यहां पर आपका बनता है 52.8 मार्क्स, ठीक है, 52.8 मार्क्स, मतलब कि इतना नंबर आपको एग्जाम में लेना जरूरी था आउट ऑफ 160, ठीक है। ओवरऑल स्कोर, ऐसा नहीं है कि आपको सेक्शन वाइज लेना था, ओवरऑल आपका जो स्कोर था वो 52.8 नंबर से ज़्यादा होना चाहिए था। अगर आपका यहाँ पर स्कोर रहा है 52.7 नंबर, 52.7 मार्क्स, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट डिस्क्वालीफाइड यहाँ पर हो गए हो। मतलब कि ना तो आपको रिजल्ट बनेगा तो उसमें शामिल किया जाएगा, ना ही आपको कट ऑफ में शामिल किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप इस एग्जाम्पल से इसको समझ सकते हैं अच्छी तरीके से। 10 बच्चे हैं यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर लिमिट रखी पेपर पास करने के लिए 7 नंबर आपकी लिमिट है यहाँ पर, ठीक है। उसमें से 4 बच्चे ऐसे थे, चार बच्चे ऐसे थे जिनके नंबर यहाँ पर 6.5 आए हैं। सो यहाँ पर चार बच्चे ऐसे थे, छह बच्चे थे जो सात से ऊपर लेके गए हैं। सो अब जो रिजल्ट बनेगा या जो कट ऑफ बनेगी वो सिर्फ इन बच्चों की यहाँ पर बनेगी, जो इनके मार्क्स हैं उन्हीं से ही कंसिडर किया जाएगा। ये डायरेक्ट ही ना रिजल्ट में शामिल होंगे ना कट ऑफ में शामिल किया जाएगा इनको। हालाँकि अगर इनके नंबर आते हैं तो सब में से बनते, लेकिन ये पहले ही बाहर करके अब जो रिजल्ट निकलेगा वो सिर्फ छह बच्चों का यहाँ पर रिजल्ट निकलेगा। इस एग्जाम्पल से आप समझ सकते हो, ठीक है। अब हुआ क्या, जब आपकी वैकेंसी, जब उनको वैकेंसी जागी, उसके बाद जब रिजल्ट बनाया जा रहा था तो आपका, आपको पता है कि स्टेट वाइज रिजल्ट आता है, तो ऐसा नहीं है कि हर स्टेट के अंदर आपकी सारी सीट्स फुल रही होंगी, ठीक है। कोई ऐसा स्टेट है, मान लो मैं बात कर लेता हूँ नॉर्थ ईस्ट की एक स्टेट की बात कर लेता हूँ, या फिर मैं साउथ के किसी एक स्टेट की बात कर लेता हूँ फॉर एग्जाम्पल, जिसके अंदर आपके 33% मार्क्स ही नहीं ले पाए और उसकी वजह से वहाँ की जो वैकेंसीज है वो वहाँ पर फिल नहीं हो पाई, वहाँ पर वो वैकेंसीज खाली रह गई हैं। उस वजह से ये जो डिफरेंस है वो यहाँ पर क्रिएट हुआ है। और इस डिफरेंस को कवर कब किया जा सकता था, जब अगर इनके नंबर 33% से ऊपर होते, बावन पॉइंट आठ नंबर जो है इनसे ऊपर होते तो ये यहाँ पर पार्टिसिपेट करते रिजल्ट के अंदर। सो जितने भी बच्चे जिनके 33% भी नहीं ले पाए उनको पहले ही बाहर कर दिया कि भाई ये ना रिजल्ट में शामिल होंगे ना किसी और चीज़ में शामिल होंगे। इनको हटाने के बाद जितने बच्चे बनते हैं उनमें से कट ऑफ बनाओ और उन्हीं में से रिजल्ट आप तैयार करो, ठीक है। सो इसी वजह से जो ये डिफरेंस है तीस हज़ार चार सौ अठानवे का वो यहाँ पर आपको देखने को मिला है। अब इन बच्चों को यहाँ पर कोई मौका नहीं मिलेगा, ना ही कोई लिस्ट आएगी और ना ही कोई रिजल्ट यहाँ पर अपडेट किया जाएगा, रिव्यू जो रिवाइज किया जाएगा। जो रिजल्ट आ गया वही होगा, जो लिस्ट आ चुकी वही है। इसके बाद आपका जो है अब 24 तारीख को डायरेक्ट आपको physical देने ही जाना है और आप देखेंगे तब तक अब आपको कोई भी लिस्ट अपडेट देखने को नहीं मिलेगी। सो अगर आप भी भ्रम में हो कि मैं तैयारी छोड़ दूं, हो सकता है कि रिजल्ट चेंज कर दिया जाए, तो आप अपने आप को धोखा दे रहे हो, क्योंकि रिजल्ट से रिलेटेड कोई भी अपडेट, कोई भी चेंज अब यहाँ पर नहीं किया जाएगा आपके लिए, ठीक है भाई। अब ये चीज़ आपको समझ में आ गई यहाँ पे। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं कि इन बच्चों में से अगर किसी को मौका दिया जाना चाहिए या इनके अलावा किसी बच्चों को मौका दिया जाना चाहिए तो कैसे मिल सकता है, वो यहाँ पर दो ही कंडीशन में मिल सकता है। फर्स्ट जो कंडीशन है फर्स्ट कंडीशन। और दूसरी बात यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो सारी कंडीशन है ये इफ कंडीशन है, और इफ कंडीशन का मतलब है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि ये कंडीशन पूरी होंगी होंगी, हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है, सिर्फ एक कंडीशन है आपकी, ठीक है। सो इफ कंडीशन में अगर मैं पहली बात करता हूँ कि जो आपका physical का रेशियो है पास का, physical पास रेशियो, पास जो रेशियो या परसेंट आपका है वो सिर्फ 10 से 11 परसेंट ही रहे। अगर 10 से 11 प्रतिशत का रेशियो है कि बच्चे जो है तीन लाख सत्तर हजार नौ सौ अट्ठानवे का सिर्फ 10 प्रतिशत ही यहाँ पर अगर बच्चे पास कर पा रहे हैं, कि अगर मैं यहाँ पर करता हूँ जो दो जीरो लगाया, एक से कट कर दिया और आप यहाँ पर पॉइंट लगा दो, यहाँ पर कितने हो गए आपके, सिर्फ सैंतीस हजार बच्चे ही अगर आपके पास कर पाते हैं, या फिर 11 अगर आप यहाँ पर लेते हो कि अप्रोक्सीमेट चालीस बयालीस हजार बच्चे पास करते हैं, तो इन बच्चों को एक लिस्ट निकालकर physical में अपीयर होने के लिए बुलाया जा सकता है, पहली कंडीशन। दूसरी जो इफ कंडीशन है वो ये बनती है वेटिंग लिस्ट के जरिए। अगर आपके मेडिकल तक पहुँचते पहुँचते यहाँ पर अगर 15 प्रतिशत का रेशियो आ जाता है और अगर ये पचास हज़ार वैकेंसी से ऊपर पास हो जाते हैं और उनको मेडिकल के लिए बुलाया जाता है, और उस कंडीशन के अंदर अगर ये लास्ट में वैकेंसीज अगर आपकी खाली ज़्यादा रह जाती है तो वेटिंग लिस्ट के थ्रू इन बच्चों को बुलाया जा सकता है, जितनी भी वैकेंसी खाली रहती है उनके लिए। सो यहाँ पर ये दो ही चांस हैं, अगर यहाँ पर ये पूरे होते हैं तो पहली अगर मैं कंडीशन इफ कंडीशन की बात करता हूँ 10 से 11 प्रतिशत, तो ये यहाँ पर अब आपको टाइम मिल गया 15 दिन का। सो ये जो रेशियो है वो अब अप्रोक्सीमेट 20 प्रतिशत से लेके 22 प्रतिशत तक आपका जाएगा। सो यहाँ पर 20 प्रतिशत आप मानकर चलो, अगर मैं इसका डबल यहाँ पर कर लेता हूँ 10 का, तो 37 का आप यहाँ पर करो 4 और यहाँ पर 6 और 1 7, चौहत्तर हजार करीब आपके जो बच्चे हैं या उससे भी ज़्यादा बच्चे जो हैं आपके वो यहाँ पर जो है मेडिकल के लिए यहाँ पर क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। सो ये रेशियो यहाँ पर 25 प्रतिशत तक भी आपका जा सकता है, 25 प्रतिशत तक भी जा सकता है अब ये रेशियो। और जो बच्चे शुरू से तैयारी कर रहे हैं या जिनके पास अच्छा अगर वो तैयारी कर लेते हैं तो ये रेशो बढ़ता ही जाएगा, अब घटने का इसमें आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि तैयारी के लिए यहाँ पर उनको 15-16 दिन का जो समय मिला है उसके अंदर बच्चे अपना कवर कर लेंगे, ठीक है ना। सो ये, ये कंडीशन नहीं लगती फुलफिल होगी, ये वाली कंडीशन आज तक हुई नहीं है वेटिंग लिस्ट वाली। सो इन दोनों ही तरीकों से लगता है कि अब ये मौका है जो आपके हाथ से जा चुका है, अब कोई भी मौका आपको नहीं मिल सकता। अब तो जो न्यू वैकेंसी आ रही है आप उनकी तैयारी करो अच्छे से, ठीक है। जो गया वो भूल जाओ आप सारी चीज़ें, और इसमें टाइम वेस्ट ज़्यादा मत करो आ, कि इस चक्कर में कि मेरा भी आ सकता है मेरा भी नहीं आ सकता। अपनी किताबें उठाओ और अगली तैयारी में लग जाओ। एक जो एक लाख प्लस जो आपकी वैकेंसी आ रही है सीआरपीएफ वाली, उसके अंदर आप लग जाओ तैयारी में, वहां पर आप सिलेक्शन लो, बजाय इसके अंदर टाइम वेस्ट करने का, क्योंकि इसका जो होना था वो यहाँ पर हो चुका है, ठीक है ना। सो फिलहाल के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।